नमस्कार दोस्तों, welcome to Kairos UPSC right time at the right moment. तो स्वागत है आपका Daily UPSC MCQs में, और आज की शुरुआत करते हैं हम पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन आपको पूछ रहा है, consider the following statements about Nandakini river. चलिए नंदाकिनी रिवर के बारे में आपको बताना है। क्या पूछा है? How many of the following sentence are correct. आपको दिए हुए सेंटेंस में से कितने सेंटेंस सही है यह बताना है। पहला, it is tributary of the river Ganga. क्या यह गंगा नदी की ट्रिब्यूटरी है? दूसरा, it flows through Nanda Devi national park and the valley of flowers national park. चलिए एक प्रश्न का आंसर आप मुझे बता दीजिए कि नंदा देवी नेशनल पार्क कहाँ पे आया है, यह तो सबको पता होगा, ठीक है। लेकिन यह जो valley of flowers national park है इसके बारे में आपको इंफॉर्मेशन बतानी है, ठीक है, कि यह कहाँ पे आया है, ओके, कौन से स्टेट में आया है यह आपको बताना है। तो दूसरा सेंटेंस आपको पूछ रहा है कि जो नंदाकिनी रिवर है यह नंदा देवी नेशनल पार्क साथ ही साथ valley of flowers national park से होके गुजरती है। तीसरा, the Nand Prayag temple dedicated at Lord Vishnu along Nandakini river was built by Adi Shankaracharya. ठीक है, यही शंकराचार्य है जिन्होंने चारों दिशा में चार क्या एस्टेब्लिश किए थे, सोचिए सोचिए सोचिए, जी हाँ, मठ एस्टेब्लिश किया था, ठीक है। चलिए यहाँ पे आपको नंदाकिनी रिवर के बारे में पूछा है तो तीनों के तीनों सेंटेंस कैसे है, बिल्कुल सही है। नंदाकिनी रिवर जो है यह गंगा नदी की ट्रिब्यूटरी है, नंदा देवी नेशनल पार्क और फ्लावर नेशनल पार्क के थ्रू ये गुजरती है। साथ ही साथ यहाँ पे जो नंद प्रयाग है वहीं पे आदि शंकराचार्य ने विष्णु जी का मंदिर बिल्ड करवाया हुआ था, ठीक है। चलिए तो तीनों के तीनों सेंटेंस सही है, सही आंसर हो जाएगा हमारा option C, all three are correct, ठीक है। चलिए अभी यह न्यूज़ में क्यों था, तो नंदाकिनी का नदी का जो रिवर है यह अभी डेंजर मार्क से ऊपर चल रहा है, ठीक है। कहाँ पे? क्योंकि उत्तराखंड में चमोली डिस्ट्रिक्ट में क्या हुआ था, ज़्यादा रेनफॉल हुआ था। और एक और चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि इसकी भी छोटी-छोटी बहुत सारी क्या होती है, स्ट्रीम्स होती है, ठीक है। जैसे कि उनकी एक स्ट्रीम का नाम है, उनकी एक ट्रिब्यूटरी का नाम है पिंडार नदी। चलिए अब हम देख लेते हैं थोड़ा नदी के बारे में। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा यमुनोत्री, और यमुनोत्री से निकलती है कौन सी, यमुना नदी, ठीक है। उसके बाद हम गंगा नदी का फॉर्मेशन देख लें तो देखो सबसे पहले बद्रीनाथ के पास से जो पानी बहता है वो बद्रीनाथ के पानी को पानी के साथ एक और नदी ज्वाइंट होती है जिसका नाम है धौली गंगा, ठीक है। और ये धौली गंगा और बद्रीनाथ से जो हमारा पानी निकलता है उसको क्या नाम कहा जाता है? उसको कहते हैं हम अलकनंदा। क्या कहते हैं? अलकनंदा, ठीक है। और यह जहाँ पे दोनों मिलती है उसकी प्रयाग को कहते हैं विष्णु प्रयाग। चलिए उसके बाद अलकनंदा आगे बढ़ती है। आगे बढ़ने के साथ देखिए यहाँ पे नंदाकिनी नदी आपको शो रही होगी, शो हो रही होगी, ठीक है। यह नंदाकिनी नदी जो है यह कहाँ पे मिलती है? यह मिलती है नंद प्रयाग पे मिलती है। उसके बाद अलकनंदा नदी आगे बढ़ती है, उसको एक पिंडार गंगा नदी मिलती है और यह सब कहाँ पे मिलते हैं? कर्णप्रयाग में मिलते हैं। उसके बाद भी यह नदी आगे बढ़ती है और रुद्रप्रयाग पे कौन सी? मंदाकिनी नदी मिलती है, ठीक है। और मंदाकिनी नदी जो है यह केदारनाथ के आसपास की स्ट्रीम से बनती हुई है। उसके बाद अलकनंदा नदी आगे बढ़ने के साथ देवप्रयाग में भागीरथी नदी के साथ मिलती है, जो कि कहाँ से ओरिजिन होती है? गंगोत्री से ओरिजिन होती है। तो यहाँ से भागीरथी आई और यहाँ से अलकनंदा आई। उसके बाद जो आपकी नदी बहती है, उसके बाद जो स्ट्रीम्स बनती है, उसको क्या कहते हैं? उसको गंगा कहते हैं, ठीक है। याद रखिएगा आपको कि पहले अलकनंदा, धौली गंगा कहाँ पे मिलते हैं? विष्णु प्रयाग के। उसके बाद अलकनंदा, नंदाकिनी कहाँ पे मिलते हैं? नंद प्रयाग पे। उसके बाद अलकनंदा, पिंडार गंगा कहाँ पे मिलते हैं? कर्णप्रयाग पे। उसके बाद मंदाकिनी, अलकनंदा कहाँ पे मिलते हैं? रुद्रप्रयाग पे। और उसके बाद भागीरथी, अलकनंदा कहाँ पे मिलते हैं? देवप्रयाग पे। इसी छोर पे यहाँ से शुरुआत होती है गंगा नदी की, ठीक है। अब UPSC आपको कैसे क्वेश्चन पूछ सकती है? UPSC इनमें से आपको मैचेस पूछ सकती है कि बताइए कौन सा प्रयाग का और कौन कौन सी दो रिवर के बीच में है, ठीक है। तो याद करके जाइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which institution release the still unprepared report. चलिए सर जी किसके बारे में है? अरे भैया यही तो आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले बताओ तो सही कि स्टील प्रिपेयर्ड नाम का जो रिपोर्ट है यह किन्होंने रिलीज किया है? क्या वर्ल्ड बैंक ने किया है, या नास्कॉम ने किया है, क्लाइमेट रिस्क होरिजोन ने किया है, या फिर ऑप्शन डी ऑक्सफॉम इंटरनेशनल ने किया हुआ है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा ऑप्शन सी, होरी क्लाइमेट रिस्क होरिजोन, ठीक है। चलिए अब यह न्यूज़ में इसीलिए था क्योंकि क्लाइमेट रिस्क होरिजोन ने अभी स्टील अनप्रिपेयर्ड नाम का एक रिपोर्ट जारी किया है और इस रिपोर्ट में उन्होंने क्या बताया है? क्लाइमेट रिस्क के बारे में बताया है। जैसे कि उन्होंने कहा कि this comes despite the countries facing extreme weather events on 314 of 365 days. देखिए भारत कितना वल्नरेबल है किसके रिगार्डिंग? रिस्क, क्लाइमेट रिस्क के रिगार्डिंग कि साल में तीन दिन में से 314 दिन हमने क्या किया है, एक्सट्रीम वेदर को फेस किया हुआ है। तो इसी के रिगार्डिंग हमें पॉलिसी बनानी है, इसी के रिगार्डिंग हमारा जो सी डी आर आई स्ट्रक्चर है, ठीक है, डिजास्टर रेजिलियंस, हमें इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्टअप करना है। तो इन सब को देख के हमें हमारी कैपेसिटी को और मजबूत करना है। तो याद रखिएगा, स्टिल अनप्रिपेयर्ड रिपोर्ट किन्होंने, क्लाइमेट रिस्क होरिजोन ने, ठीक है। चलिए, UPSC आपको ऐसा भी पूछ सकती है कि भैया स्टिल अनप्रिपेयर्ड नाम का अभी रिपोर्ट जारी हुआ, यह रिपोर्ट किसके रिगार्डिंग था, तो आपको इसका आंसर आना चाहिए। चलिए चलते हैं next. Consider the following statement about Katchatheevu island. देखिए, नो कॉन्फिडेंस मोशन में पीएम की जो स्पीच थी, उसकी स्पी-, उनकी स्पीच में हमें यह सुनने को मिला था, तो काफ़ी न्यूज़ में करंट में अपडेटेड हुआ है, ठीक है। क्या पूछ रहा है, it is island in the Palk Strait that was form due to volcanic eruption in the fourteen century. क्या यह सही है? बिल्कुल, इसका फॉर्मेशन इसी साल के आसपास हमें देखने को मिलता है। दूसरा, In 1974, Katchatheevu was given to Sri Lanka by India under the Indo-Sri Lankan Maritime Agreement. बिल्कुल सही बात है कि 1974 में, फोर में इंदिरा गांधी जी ने, इंदिरा गांधी जी के हेड वाली गवर्नमेंट ने इंडो श्रीलंकन मैरीटाइम एग्रीमेंट के थ्रू कच्चाथीवू जो आइलैंड है यह किनको दे दिया था? श्रीलंका को दे दिया था। अब देखिए, जैसे कि मैं इस यहाँ पे एक मैप ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पे हमारा साउथ इंडिया है और यहाँ पे है आपका क्या हो गया, श्रीलंका हो गया। तो जो यह कच्चाथीवू आइलैंड है वो यहीं पे है। अब दिक्कत क्या है, दिक्कत ये है कि जो यहाँ पे हमारा तमिलनाडु स्टेट के फिशर्समैन है, वो तमिलनाडु फिशरमैन यहाँ पे इस आइलैंड के आसपास जाते हैं, किसके लिए, फिश पकड़ने के लिए, ठीक है। लेकिन श्रीलंकन जो नेवी होती है वो श्रीलंकन navy E E Z exclusive economic zone कह के हमारे फिशरमैन को क्या कर देती है, कैप्चर करके लेके जाती है। तो बहुत सारे हमारे तमिल भाई बहन यहाँ पे एज अ फिशर बंदी बने हुए हैं। किसके रिगार्ड, किस, किसकी वजह से, क्योंकि कच्चाथीवू आइलैंड जो है यह हमने श्रीलंका को दे दिया। अब आइलैंड दे दिया तो इसका मतलब ई ई जेड भी उनके पास चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों सेंटेंस कैसे है, इनकरेक्ट पूछा है, लेकिन दोनों सेंटेंस तो सही है। तो हमारा आंसर आएगा भैया डी, नन, कोई भी गलत नहीं है, ठीक है। जो मैंने बात बताई यही बात यहीं पे लिखी है, एक बार फिर से आपको इसको पढ़ लेना है। चलिए, चलते हैं आगे। कुट्टी कनम प्लेस, क्या लिखा है? कुट्टी कनम प्लेस। माफ कीजिएगा अगर मैं इसका प्रोनाउंसिएशन सही से नहीं कर रहा हूँ, कर पा रहा हूँ, तो आपको बताना है कि यह प्लेस कहाँ पे है, आया है, जो कि अभी क्या था, न्यूज़ में था। तो ऑप्शन है केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु या वेस्ट बंगाल। देखिए ऐसे फैक्चुअल क्वेश्चन आपके UPSC में डायरेक्ट इनडायरेक्ट पूछने की चांसेस बढ़ जाती है, लेकिन जो STATEPCS की प्रिपरेशन होते हैं उनमें ऐसे एक एक क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मायने रखते हैं। तो इस सवाल का सही आंसर आएगा ऑप्शन ए केरला। ठीक है, तो जो केरला है उनमें कुट्टीकनम प्लेस एक क्या है, यह एक 130 साल पुराना प्लेस है जो कि समर रेसिडेंस था। किन का? यह था त्रावणकोर के महाराजा का। ठीक है, और त्रावणकोर के महाराजा का जो यह प्लेस था इसी को अब हम क्या किया है, हमने उसको डिक्लेयर किया है हिस्टोरिकल मोन्यूमेंट। याद रखिएगा हिस्टोरिकल मोन्यूमेंट। ठीक है, और इनकी जो लोकेशन आई है, इनकी लोकेशन आई है वागामोन और थेक्कडी हिल स्टेशन के बीच में। Again I would like to say sorry if I pronunciation, if I pronunciate wrong, okay. तो आपको इतना याद रखना होगा कि कुट्टीकनम प्लेस जो है, यह कुट्टीकनम प्लेस कहाँ पे आया है, केरला में आया है। इनके रिगार्डिंग है त्रावणकोर के महाराजा के जो समर रेसिडेंस था उसको हमने अभी हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट जारी किया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट एमसीक्यू, मुस्क बुद्धजी। देखिए आजकल वर्ड भी ऐसे ऐसे आ रहे हैं कि हर एक स्लाइड पे सॉरी बोलना पड़ रहा है, क्योंकि हमारे यहाँ पे क्या होता है कि आपको पता होगा कि भैया 12 किलोमीटर नहीं जाओगे और पूरी लैंग्वेज चेंज हो जाएगी। ठीक है, तो प्रोनाउंसिएशन शायद गलत हो सकता है, लेकिन UPSC के लिए यह बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। आपको पूछा है मुस्क बुदुजी अभी क्या है, यह एक एरोमेटिक राइस है और इसको क्या मिला है, जीआई टैग मिला है। तो बता ही दीजिए भैया कौन से स्टेट से यह बिलोंग करता है, स्टेट या फिर यूपी से, क्या पुडुचेरी से, जम्मू कश्मीर से, यूपी से या फिर केरला से। तो एरोमेटिक यानी कि सुगंध वाला क्या है, यह राइस है। ठीक है, खाने के साथ खुशबू ही खुशबू फैलती है। तो यह आया है जम्मू कश्मीर से। कहाँ पे? जम्मू कश्मीर से। देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, यह होता है क्या, यह है आपका मुस्क बुदुजी, मुस्क बुदजी राइस, ठीक है। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो कि हम जो ट्रेडिशनल राइस खाते हैं उनसे इसकी साइज कैसी है, शॉर्ट है, लेकिन इनकी जो मोटाई है यह थोड़े मोटे होते हैं। अब इसके सामने आप बासमती की कंपेयर करोगे तो इनके दो तीन दाने आ जाएँगे तब जाके एक बासमती राइस आएगा, ठीक है। तो देख लेते हो कि शॉर्ट बोल्ड ग्रेन और रिच एरोमा होता है, कहाँ पे होता है, जम्मू कश्मीर पे होता है, ठीक है। याद रखिएगा मुस्क बुदुजी कहाँ पे, जम्मू कश्मीर के साथ रिलेटेड है। और यह क्या है, यह एक एरोमेटिक राइस की प्रजाति है, स्पीसीज है, ओके। चलिए ये थे हमारे करंट वाले सेक्शन। अब हम बढ़ते हैं आगे हमारे स्टैटिक क्वेश्चन की ओर। सबसे पहला स्टैटिक क्वेश्चन आपके सामने है, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, एक दो तीन चार पाँच, और उनमें से आपको पूछना है, आपको बताया है करेक्ट के बारे में, ठीक है। चलिए पहला देख लेते हैं, मोरिंगा। मोरिंगा यानी ड्रमस्टिक ट्री जो होती है यह लेग्यूमिनस एवरग्रीन ट्रेन है, क्या पता है आपको? तो आपका इंसान, आपको इसका आंसर देना है। दूसरा, Tamarind tree is endemic to South Asia. तो भैया मुझे तो यह बात पता है कि टमरिंड ट्री जो होती है यह साउथ एशिया में एंडेमिक नहीं है, तो मैं दूसरा क्या करूंगा, मैं दूसरा करूंगा गलत। तो अब दूसरा गलत किया तो ऑप्शन ए गया और ऑप्शन डी गया, क्योंकि यहाँ पे दो है, यहाँ पे भी दो है। अब मेरे को पता चल गया कि तीसरा सेंटेंस सही है क्योंकि दोनों में है। क्या लिखा है, in India most of the tamarind is collected as minor forest produce. बिल्कुल सही बात है, तो तीन नंबर मेरा सही हो गया। साथ ही साथ चार भी दोनों में है, यहाँ पे भी चार है, यहाँ पे भी चार है, तो यह भी सही है कि India exports tamarind and seeds of moringa. तो चलिए तीन भी सही है, चार भी सही है। अब बारी आ जाती है या तो पांच सही है या गलत, या फिर एक नंबर सही है या गलत। पहले पांच पढ़ लेते हैं। Seed of moringa and tamarind can be use in the production of biofuels. बिल्कुल, अभी जो हमारी बायोफ्यूल्स की पॉलिसी आई हुई थी उनमें हमें पता चला था कि मोरिंगा और टमरिंड दोनों का हम क्या कर सकते हैं, दोनों के सीड का हम बायोफ्यूल प्रोडक्शन में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो पाँच नंबर हमारा हो गया सही, तो पहला नंबर हो गया हमारा गलत, सी हो गया हमारा गलत और सही आंसर आ गया हमारा ऑप्शन बी, तीन चार और पाँच। चलिए With reference to the water, चलिए पृथ्वी में वाटर के बारे में जो दो सेंटेंस दिए हैं उनमें से बताना है आपको करेक्ट वन। पहला, the amount of water in the rivers and lake is more than the amount of ground water. नहीं भैया, यह चीज़ गलत है, हमारे ग्राउंड वाटर में सबसे ज़्यादा पानी होता है। ठीक है, तो पहला सेंटेंस हो गया हमारा गलत। देखिए आप यहाँ पे भी एलिमिनेट कर सकते हो, कैसे? अगर पहला गलत है तो सिर्फ पहला सही नहीं आएगा, और पहला गलत होने के साथ साथ ऑप्शन सी भी निकल जाएगा, क्योंकि उसमें भी आप एक सही होने की बात कर रहे हो। अब या तो टू ओनली आएगा या कोई नहीं आएगा। तो देख लेते हैं दो, दो नंबर कौन सा सेंटेंस है। The amount of water in polar ice caps, मतलब जो हमारे ध्रुव के ऊपर बर्फ जमा हुआ है, पानी जो है, and glaciers is more than the amount of ground water. बिल्कुल सही बात है, इसीलिए तो हम क्लाइमेट जो हमारा बढ़ रहा है उसको हम क्या करना है, रोकना है, उसको हमें कम करना है। क्यों? क्योंकि अगर हमारा टेम्परेचर अगर बढ़ जाता है तो क्या होगा, यह जो ग्लास-, ग्लेशियर्स और आइस कैप्स है यह पिघलना शुरू हो जाएगा, और जैसे ही पिघलेंगे वैसे समंदर में हमारा क्या हो जाएगा, समुंदर का लेवल बढ़ जाएगा। तो दूसरा नंबर सही है, यानी कि option B two only is the correct answer. चलिए चलते हैं आगे। With reference to union government consider the following statement. Union government के बारे में आपको दो सेंटेंस दिए हैं, दोनों सही है या गलत आपको क्या करना है, पहचानना है। पहला, एन गोपाला स्वामी अयंगर कमिटी, कौन सी committee? N Gopala Swami Ayyangar committee suggested that a minister and a secretary be designated solely for pursuing the per-, subject to administrative reform and promoting it. क्या गोपाला स्वामी अयंगर कमिटी ने ऐसा सजेशन दिया था क्या? बिल्कुल, यह बात सही है। दूसरा, in 1970s the department of personnel was constituted on the recommendation of administrative reform commission 1966 and this was placed under the prime minister charge. क्या डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल को पीएम के अंतर्गत दिया था चार्ज? तो यह भी सही है। ठीक है सर जी, ऐसे क्वेश्चन हमें कैसे आएँगे? तो भैया आपको फर्स्ट एआरसी और सेकंड एआरसी के बारे में पता होना चाहिए। चलिए, ज़्यादा तो नहीं, लेकिन इन दोनों के जो भी हेड थे, जो भी अध्यक्ष थे, जिन्होंने चेयर किया था, उनके नाम क्या थे यह आप मुझे बताइए। ठीक है, तो यहाँ पे दोनों सही है, so C is the right answer. चलिए वी एडॉप्टेड पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी, बिल्कुल हमने पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को एडॉप्ट किया है बेस्ड ऑन ब्रिटिश मॉडल, बिल्कुल ब्रिटिश मॉडल के थ्रू ही हमने किया है। But how does our model differ from the model, लेकिन हमारा मॉडल उनसे अलग कैसा है, उनके बारे में उन्होंने दो सेंटेंस दिए हैं और उनमें से हमें करेक्ट पूछा है। देखिए फ्रेंड्स, हम बात कर रहे हैं 2021 के UPSC के PRELIMS की, ठीक है। हाँ, तो 2022 हमारा कंप्लीट हो चुका है, 2021 देखिए वैसे हमने बहुत सारे पहले शुरुआत में एक सिस्टमेटिक तरीके से शुरुआत नहीं किया था, तो इसलिए जो जिस जिस जी भी एमसीक्यू हमने कर लिए हैं उनको अब हम रिपीट नहीं करेंगे, ठीक है। फिलहाल चल रहा है हमारा 2021, उसके बाद आएगा 2020, उसके बाद आएगा 2019। चलिए, as regard legislation the British parliament is supreme और sovereign, but in India the power of parliament to legislate is limited. बिल्कुल सही बात है, आपको पता होगा बेसिक स्ट्रक्चर का केसेस, केशवानंद भारती आपको याद होंगे, कब का, 1973 का, ठीक है। कब आया था, 24 अप्रैल को आया था। तो पहला सेंटेंस बिल्कुल सही है कि चाहे ब्रिटिश पार्लियामेंट सोवरेन है, लेकिन इंडिया में इंडियन पार्लियामेंट जो है यह कैसी है, लिमिटेड है, बिल्कुल सही बात है। दूसरा, in India matters related to the constitutionality of the amendment of the act of the parliament are referred to the constitution bench by the Supreme Court. ये भी बात सही है कि इंडिया में कोई एक्ट है या फिर कोई अमेंडमेंट हुआ है तो उसकी कॉन्स्टिट्यूशनलिटी हमें चेक करने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन बेंच, जिनमें कितने मेंबर होते हैं, सबसे वरिष्ठ 5 जजेस उनमें मेंबर होते हैं, तो यह भी बिल्कुल सही है। So C is the right answer. Okay, चलिए लास्ट क्वेश्चन आज का देख लेते हैं, उसके बाद आप सभी क्वेश्चन को एक बार फिर से रिवाइज करने की कोशिश कीजिएगा। पहला, which one of the following is a reason why astronomical distance are measured in light years. चलिए भैया, इतना सीधा साधा क्वेश्चन 2021 में UPSC ने पूछ लिया कि हम कभी भी कोई भी एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट देखते हैं तो उनमें पूछा जाता है कि यह कितने लाइट ईयर दूर है। अब लाइट ईयर कितना दूर है तो हम जिस भी चीज़ को लाइट ईयर में नापने जाएँगे वहाँ पे अभी तक तो हमारी इतनी कैपेसिटी, या अगर रफ लैंग्वेज में बोले तो इंसान की औकात नहीं है कि वह वहाँ पे जा सके, क्योंकि हमारी जो लाइफ होती है यह बहुत लिमिटेड होती है, ठीक है। लेकिन हम उसको मेज़र करते हैं लाइट ईयर्स में, तो लाइट ईयर में क्यों मेज़र करते हैं, ऐसा क्वेश्चन UPSC ने 2021 में पूछ लिया। तो उसका डिस्टेंस उसका ऑप्शन है distance among stellar bodies do not change. नहीं भैया, हो जाएगी। आज अगर हमारा यहाँ पे सन है, ठीक है, और दूसरा स्टार यहाँ पे है, तो इन दोनों के बीच की दूरी दो साल के बाद, पाँच साल के बाद आप नापोगे तो ये यहाँ से यहाँ पे भी पहुँच सकता है, तो यह डिस्टेंस तो बढ़ जाएगा। तो ऐसा ऑप्शन सही नहीं होगा। दूसरा, gravity of stellar bodies does not change. नहीं भैया, ग्रेविटी भी चेंज हो सकती है, क्योंकि इनके अंदर इंटरनली कुछ हो सकता है, इनमें भी इंटरनली कुछ हो सकता है, तो यह भी आंसर नहीं आएगा। Light always travels in straight light. भैया बात तो सही है कि लाइट ट्रैवल्स स्ट्रेट लाइट में ही करते हैं, लेकिन इसका इसी क्वेश्चन के साथ सही आंसर मैच नहीं होता है। और सही आंसर होता है अपना यह कि speed of light is always same, ताकि हमें पता चल जाए कि भैया यहाँ से ए बॉडी से बी बॉडी यहाँ पे डिस्टेंस में है, और कुछ साल बाद आप नापोगे तो यहाँ से यह बॉडी यहाँ पे है, ठीक है, तो यह जो जितना लंबा हो गया यह डिस्टेंस कितना हुआ यह हमें पता चल जाएगा। और हम एक ही मॉडल पे चेक कर रहे हैं, अब वहाँ पे हम कोई स्केल लेके तो नापने नहीं जाने वाले, तो हमें ऐसा नाप चाहिए जो हमेशा कैसा रहता हो, ऑलवेज सेम रहता हो, जो कि कौन प्रोवाइड करता है हमें, लाइट करती है। So option D is the right answer. ठीक है, चलिए ये थे हमारे आज के एमसीक्यूज। आपको हमारे वीडियोस कैसे लग रहे हैं प्लीज़ आप हमें कमेंट करके बताइए, साथ ही अपने ग्रुप में इस वीडियो को शेयर करें ताकि जो एफर्ट हम लगा रहे हैं वह सभी की ओर पहुंच सके और हमारे एफर्ट्स की वैल्यू हो सके। ठीक है, इसके लिए आप क्या करोगे, अपने फ्रेंड्स को रेकमेंड करोगे, शेयर करोगे, सब्सक्राइब करोगे और इस चैनल के साथ जुड़े रहोगे। चलिए, थैंक यू।